फ़िल्म इंडस्ट्री में करियर बन गया तो ठीक, लेकिन फ़िल्म इंडस्ट्री में करियर नहीं बनता है, तब एक्टर्स को बहुत दिक्कत आती है। या तो उन्हें बिल्कुल ही गायब हो जाना पड़ता है, जैसे फ़िल्म इंडस्ट्री के कई एक्टर्स गायब हुए हैं, Shiney Ahuja, मयूरी कॉन्गो, या फिर उन्हें इंडिया छोड़कर बाहर जाना पड़ता है, या फिर फ़िल्म इंडस्ट्री छोड़कर वो अध्यात्म के रास्ते पर चले जाते हैं। आज फ़िल्म इंडस्ट्री के एक ऐसे actor के बारे में मैं आपको बताऊँगी जो एक टाइम पर सुपरस्टार थे, जो कई तरह की लैंग्वेजेस में फ़िल्में कर रहे थे, लेकिन आज की डेट में वो एक मैकेनिक का काम करते हैं। इस actor का नाम है Mirza abbas ali. इन्होंने ज्यादा करके साउथ की फ़िल्मों में काम किया है। बॉलीवुड की इक्की दुक्की फ़िल्मों का भी यह हिस्सा रहे हैं। 1996 में उन्होंने कथिर की कथल देशम नाम की फ़िल्म से अपने करियर की शुरुआत की और उसके बाद उन्होंने मलयालम, तेलुगु, तमिल कई फ़िल्मों में काम किया और ये फ़िल्में सुपर हिट भी हुई। लेकिन एक टाइम ऐसा आया जब अब्बास ने डिसाइड किया कि वो फ़िल्म इंडस्ट्री में काम नहीं करेंगे और फ़िल्म इंडस्ट्री से दूर रहेंगे। अब फ़िल्म इंडस्ट्री से ब्रेक लेकर वो इंडिया में ही रहते तो लोग दस बातें बनाते थे कि क्या कर रहा है, क्यों फ़िल्म इंडस्ट्री छोड़ी। यही कारण है कि अब्बास फ़िल्म इंडस्ट्री छोड़कर इंडिया भी छोड़कर चले गए। वो न्यूजीलैंड में है, जहां पर वो एक पेट्रोल पंप पर कार मैकेनिक का काम करते हैं। उन्होंने कहा कि इंडिया में अगर वो ये काम कर रहे होते तो शायद बहुत बातें बन जाती मीडिया में, लेकिन यहाँ पर किसी को फुर्सत नहीं है, कोई देखने वाला नहीं है और मैं भी आराम से अपना काम करता हूँ। अब्बास ने बताया कि उनकी ज़िंदगी में एक ऐसा पॉइंट आया था जब उनके पास कुछ नहीं था और उन्होंने आत्महत्या करने का सोच लिया था। तब उन्होंने इंडिया छोड़ा और ये मैकेनिक का काम करना शुरू किया और काम में उनका मन लगा तो ज़िंदगी आगे बढ़ी। कुछ वक्त तक अब्बास ने कंस्ट्रक्शन साइट पर सुपरवाइजर का भी काम किया था, लेकिन वो काम ज़्यादा नहीं चल पाया। अब्बास ने शादी भी कर ली है, उनकी वाइफ एक डिज़ाइनर है। इसके अलावा अब्बास पब्लिक स्पीकिंग का कोर्स भी कर रहे हैं ताकि वो अपनी बातों से लोगों को जागरूक कर सके और उन्हें आत्महत्या करने से रोक सके।